वे स्वागत है आपका हमारे यूटीब चैनल سडस्टडय आप इंजिनेरिंग के आज की आपकी क्लास एंडस्ट्रियर एंजिनेरिंग की फिर सी스크 के पिछला लेक्ATOR आपका क्या करते हैं कि अलहدم इसके पहले लेक्षी लिए जाचुक हैं इंडस्ट्रियर इंजिनेरिंग प तो चलिए आज क्या करते हैं कि क्लास है आपकी फिर से तो आपके जो भी दोस्ते हैं अभी तक नहीं जूड़ पाया है वह जल्दी से जल्दी जूड़ जाएं तो क्लास स्टार्ट की जाए इस आपके भी तक जो नहीं जूड़ पाया है लोग उनको कहा दीजे कि जूड़ बताये थे उसमें आपको बताय गया था कि एक्जाम आपकी पंदर तरिस पहले नहीं होने आले हैं तो चुली टाइम बहुत ज्यादा हो रहा धीर धीर अब क्या कते हैं कि हम लोग क्लास स्टार्ट करते हैं तो आज का जो पहला कोशन के साथ आपको होगा पहला लेक्ट्चर देखिए आज का आपका पहला कोश्चन क्या कर रहा है इंडस्ट्रियर इंजिरिंग का पहला कोश्चन आज का तो आपका जो क्या करते हैं कि इसके पहले जो चीजे थी उसमें आपको बता रहे थे आपको उसमें पिछले थर्मलिंग के लिए बारे में आपको बता रहे थ उसमें कुछ चूट गया थे तो आज इसको कवर कर लिए जागा थर्वलिंग का तो थर्वलिंग जो था क्या करते हैं कोचिन पिछले बहुत से कुछन उसमें थे थार्व निबे थोड़ा सा टॉपिक यह ज्यादा इंप्वॉर्टेंट है इसलिए थोड़ा से अधिक है फि बिकर किया रहता है तो फ्रीश के लिए हमेशा अद रखो हमेशा सordeकों फ्लांट फ्लांद का मतलब अक्या है आपका द ज surprises plan का पी और लाष्ट वर्क्या न तो यह चीज यूज क्या रहता है फ्लाइं के लिए घिल्डr यानि की प्लान थर्बलिंग के लिए तुम्हारा पी एन यूज किया रहता है अप्शन ए सई होगा चलो जो देखो कमेंट में आपको बताते रहो कि लेक्चर आपको कैसा बसंद आता है कि नहीं आता है क्या चीड़ है कोई दिक्कत होगी तो कमेंट बॉक्स में करके पूछ यह तो चले अगला कोशन पहला कुशन आपको क्या था प्लान थर्म की युच के लिए उ चुले रहता है तो पी और का सबस्विक्षण के तरफ देखिए आपको प्रैक्टिस को प्रैक्टिस कि रहे हैं बहुत ज़्यादा डेटेल जाएँगे तो लेक्टर बहुत ही होगा MCQ के उतने अच्छी तयारी होगी चलिए अब अगले कोशन की तरह बढ़ते हैं दूसरा कोशन क्या बोला है देखिए फिर आया थर्बलिंग का कोशन थर्बलिंग का कोशन अब कौन सा पुछ रहा है होग उट का एक पीछे प्लान के लिए तुम प्लान के लिए लीए लिए लास्ट वृण और पाला वर्ड तो हमेशा जो भी थर्बलिंग की बात कि जाए उसमें यह तो पाला वर्ड लहूगा या तो लास्ट पाला दोनों को मिला के रहता नहीं अब अब उसको काम कर सकते है देखो अधिकतर अप्सनाइब का हिए अपकर आप तो तो प्रांट परण सेके तो पिछले कोशन में तरे पिछले कोशन में पिछले कुछन पी- अल-एय-अ और पी से से या तो दूसरे वर्ट से कुछ स्टार्ट होने वाला एंसर तो चले इसी साब से इसका जो दूसरा कोशन है दूसरे कोशन में भी आपको क्या करते हैं कि होल्ड की बात की गई तो होल्ड का देखो इसमें hold का h आ रहा है यह option d वाला सही आ रहा है ठीक option d आपका सही है लेकिन देखो इसमें अगर यहाँ पर d लिग देता है अगर पिछले वाले trick के coding अगर d यहाँ पर last word है लास्ट लेटर है तो उसको लिखते है उस वर्ड का पाला लेटर या लास्ट लेटर मिला के एंसर हो सकता है अगर option में एक जैसे दो option नहीं दिखाई दे रहा है चलिए अब बढ़ते हैं अगला question तो hold थर्विल क्लिक इसका युच्छ के रहता है है एच का option कौन सब्सक्राइब हो गया तुम्हारा d ठीक आप भी कमेंट में बताते चाहिए एंसर कुछ बताइएगा चलिए अब आते हैं अगला question अगला question आपके screen पर दिखाई दे रहा होगा चलिए अगला question क्या कह रहा है कि वाट इस दा यूज आप सी एस आई एम ओ सीमो या सीमो कुछ भी कर सकते हैं सीमो सीमो पाले आपके बता दो सीमो सीमो हो गया अब सीमो का अगर देखो तो हम एक question दूसरा बना है कि वाट इस यूज यूज का मतलब प्रियोग तो पूछ रहा का वाट इस यूज आप सी सीमो यानि सिमो होता है यानि कि सीमओ हो चाट का यूज कहा करते हैं यह कहा करते हैं उसका यूज क्या है सीमो चाट lot to यूज क्या है तो देखो जो कि एक पले सु बता आन्र और मां को यह बताते हैं कि देखो सरी मों कभी कभी फूलफाम हम ऍवी CVA क्या होता है शींवु लेटेनियस मोसन साइकिल चार्ट सीनु लेटेनियस मोसन साइकेल चार्ट देखें इंग्लिस वर्याद रखिए हिंदी में आप जाएंगे दिक्कत आपको बहुत अधिक होगी तो क्या होगा सिमू लेटेनियस मोशन साइकल चार्ट देखें यह चीड यह वाला यह चीड देखिए ठेक यह चीड यह फूरा फुल फॉल फॉर्म होगा अगर कोई आप से पुश्थता कि SI모 का फॉल फॉर्फा क्या होगा तो आप बोले लेटेनियस मोशन चार्ट cycle chart ठीक अब आते हैं इसका question जो पूछ रहा है question क्या पूछ रहा है वो देखिए question क्या कर रहा है what is the use of CMO chart and CMO chart का प्रयोग क्या है तो देखो पहला option जो दिया गया है to develop the method to develop the method of repetitive method of working ठीक method to develop the method of repetitive method of working ठीक दूसरा option क्या है to find the standard time of repetitive moment मलब दूसरा option क्या है repetitive moment को मानक स्टेंडर दोलब होता है मानक time यानि मानक समय एक repetitive moment का एक मानक समय को find करने के लिए standard time repetitive moment के repetitive moment के standard time को find करने के लिए CMO chart पर लिए किया जाता है या आपको जो तिसरा option दिया जा रहा है वो क्या लिखा रहा है to increase productivity with the help of micromotion study जो productivity है उसको increase करने के लिए किसकी सहायता से help of micromotion study यानि कि micromotion study के द्वारा उसकी सहायता से productivity को increase किया जा सकता है CMO chart के द्वारा यह पूछा हो सकता या option all of the mentioned यानि कि जो उपर सभी दिये गए है वो option सभी सही है यह आओ आप कहाने कि CMO chart का प्रयोग CMO chart का यूज क्या है तो देखो CMO chart का यूज तुम्हारा क्या होता है देखो अब सीधे सीधे स्कैंस और प्याओ तो CMO chart का यूज देखो कब कब बताया to develop the method of repetitive movement repetitive method of working यह भी सही है to find the standard time of repetitive movement यह भी सही है दोनों option सही है तिसरा to increase productivity with the help of micromotion study यह भी सही है यानि कि option D सही होगा option D सही हो जाएगा थोड़ी सी English है कोई दिक्कत नहीं यह समें नॉर्मली सभी वर्ड आपको सब टेक्निकली थे तो इसको बहुत ज्यादा हिंदी में करते तो बहुत दिक्कत होती अब micromotion study था उसको भी इंग्लिस है तो बहुत आराम से आत हो जागे लेकिन हिंदी करेंगे तो बहुत दिक्कत होगी प्रोड़क्ट्विटी और इंक्रीज यह सब चीज़ें थोड़ा सा इंग्लिस वर्ड आपको याद रखे क्योंकि आप आगे ज्यादा यूचाहेंगे अब चले अगले कोशन की तरफ बढ़ते हैं देखें अगला कोशन क्या कर रहा है देखें निमलिखित में से निमलिखित में से कौन फोटोग्राफी और फिल्म तक्निकी का एक प्रकार नहीं है अब पूछ रहा है फोटोग्राफी और फिल्म तक्निकी का एक प्रकार नहीं है यानि कि इसमें से चारों जो आप्सन दि लिए देखो तुम्हारा क्या मेमो मोशन फोटोग्राफी यह प्रकार होता है क्रोनो साइक्ल ग्राफ यह भी सही है यह भी होता है फोटोग्राफी और फिल्म तक्निक का एक प्रकार होता है लेकिन यहाप नहीं की बात की गई है इसलिए सीमो चार्ट सीमो चार्ट फिल्म त तटानी की रेंस्ट रेसर पॉ जही होगा अब बढ़तें कोशन कि तरफ अगला कोशन क्या करा रहा है यह देठिए है कार माप का सब्सक्राइट से धायर कि यह वर्किंग मेजरमेंट कि मतलब वेजर्मेंट a working measurement का उद्द्ध से ऑपजेक्टिव उसका औब्धयक्ट क्या होता ओप ओर Corc मेजर्मेंट का ओफजेक्ट तुम्हारा क्या होता है option अपके सामने दिए अप्जन Hai ऑब्चन क्या दिए निदेगे ये काम करने का सबसे कुशल तरीका खोजने में सायक होता है यह काम करने का सबसे कुसल तरीका खोजने में सायक होता है यह अब्जेक्ट होता है कि दूसरा प्रदर्शन के मानक को मानकी कृत करने के लिए यह यह सिंथेटिक समय देटा एकत्र करने में मदद करता है यह option सही होगा चलिए अगला option क्या बोला या बीधी का रिकार्ड रखने का एका स्थाई साधन है अब देखिए कारिम आपका जो उद्देश होता है वो क्या होता है कि यह काम करने का सबसे कुछ तरीका खोजनी का साय को सायता नहीं यह गलत है है कि दूसर्य प्रदाशन के मानना को मान की खिरिद करने के लिए सही यह अफ्सन साय बीस होगा यह सिंथेटिक समय के लिए गलत है यह विदी मेरे कार्ड करने का एक अस्ता रेसा नहीं यह अश्य नहीं कि कारे माप की तकनिक है तो कारे माप की जो कर तकनिक होती है जो त्मारा क्या होता है किसी कारे को मेजर करने का रेका होता है सिंथेसिस फ्रॉम from element टाइम को सींथेसी this from element टाइम यानि की मेंfound now टत्त होते हैं टाइम के जो फिर्पत होते हैं उनके लिए सब्सक्राइब सिंथेसीं थे सब्सक्राइब क्रणा सान्ना चल्सक्निक का होdefined दिख्रा देगा इसे एसे जोट है हिर्पत करना będzie दिखा है लोको तीसरा उप्षन कारे माप की तक्निक बताना था तीसरा उप्षन जो आपको दिया गया है सब्सक्राइब करने का एक प्रक्रिया होता जैसे कि अगर आपको क्या करते हैं कोई भी काम करना इसका एक सब्सक्राइब करने के लिए कारी को मेजर करने के लिए उसकी मुल पर करते हैं और आपको सामने अगला करते हैं फिर रिकॉर्ड करते हैं फिर एक्जामीन करते हैं फिर कंपाइल करते हैं फिर मेजर करते हैं यह सही होगा कि तिसरा करेंगे पहले काम को करते हैं फिर डिफाइन कर तो जो होता है तो किसी भी काम को करते हैं काम को क्या जाता है फिर उसको रिकॉर्ड किया जाता है है फिर एक सांग करता है फिर उसको मेजर किया जाएगा फिर कंपायल किया जाएगा फिर डिफाइन किया जाता है ठिक यूट्ट 않아요 यह सही हो जाएगा यह चीड़ा प्याद रख लिए किसी कारे करने के मूल पर क्रिया होती है वो रिकॉर्ड सलेक्ट रिकॉर्ड एक्जामिन मेजर कंपाइल डिफाइन चलिए अब बरते हैं अगले कोश्चन की तरफ कि अगला कोश्चन आपका देखिए क्या है कि अगला कोश्चन जो आपका है कोश्चन नमबर एट क्या कर रहा है कारे मापन के लिए कौन से उपकरन का अप्योग किया जाता है नहीं कि देखो यहां पर नहीं की बात हो रही है नहीं की यानि कार मापन के लिए कि सुपकर्ण का प्योग नहीं किया जाता है तो तुमको पता है जो कार मापन है वो स्टॉप वाज के द्वारा किया जाता है इस टॉप वाज के द्वारा किसी भी कार का मेजर्मेंट किया जाता है मेस्ट्रो क्रोन के द्वारा भी क्या जाता है मेस्ट्रो क्रोन के द्वारा भी कारे को मापा जाता है यहां पर लेकिन नहीं की बात है टाइम स्टेडी टेबल यह नहीं होता है टाइम स्टेडी टेबल जो है मेजरमेंट नहीं यह कोई उकरण का नहीं है जिसके द्वारा कार सब्सकiendo कोई उकराण नहीं है टाइम सब्सक्राइब कहारी करने का उकराण नहीं होता है इस अज़ान की तरव बढ़ते हैं हיע इस ग्वेसिशन नमबर नाइन है इस पिर नहीं क्या करणा है यह अध्यन आज नहीं किया जा सकता है यह नहीं फिर यहाप नहीं की बात की चाहिए है तो निल्खिन से कौन सा स्टापवाच के समय अधन में उप्योग नहीं किया सकता है तो देखो आपके सामने ऑप्सन दिये नाँ टोधिया है आप आप से पढ़िए पहला फ्लाइबक स्टापवाच दूसरा नॉन फ्लाइबक स्टापवाच तिसरा इस स्प्लीट सेकेंड इस्प्लीट हैंड स्टापवाच चार ऑप्सन दिये कहा है इस किस है किस का यूज कौन सा समय अधन में नहीं किया तो याद स GT car आधिर्षर रखो जो होता है तूरकर लिए स्टॉद शीट सेकेंच, उप्योग नहीं कि आता है घुंट है तो एक बार फीर से आप कोश्वन पढ़ लेजए ेए तो तुम्हारा क्या पोला कौन श्टॉबवाच के समय आध्यन वायनिक आता है तो तुम्हारा इस प्लीट सेकेंड डिस्टाप वाच आप संसी सही होगा ठीक अब बढ़ते हैं अगले कोशन की तरफ अगला कोशन क्या कर रहा है दवर किस ब्रोकेंग देखो क्या लिखना है दवर किस ब्रोकेंग अप इंटू इट्स वर्क एलिमेंट ड्यू टू जो तुम्हारे जो कार दोड़ा जाता किसमें अब इंटू किसमें तोड़ेंगे वर्क एलिमेंट में जिसकी विकारे को वर्क एलिमेंट में तोड़ने का कारण क्या होता है किसी विकारे के वर्क एलिमेंट को तोड़ने का कारण क्या होता है तो किसके कारण आप वर्क एलिमेंट को किसी भी वर उसके वरक ऐलिमेट में तूड़ते हैं तो किस के खान तोड़ते हैं तो हमेशा याद रखो यह किस लिए करते हैं वरक में तोड़ने के लिए तो यह का होता है उत्पाद कारे से देखो, वर्क इलिमेंटम जोड़ने का सबसे बड़ा कारण क्या है? उतपाद कारे से गैर उतपाद कारे की अलख करने और इसे सांथ करने के लिए option A सही होगा, काम को आसान बनाने के लिए नहीं तोड़ते हैं प्रक्रिया को सरल बनाए यह ऐसा ऐसा कोई मतलब नहीं तोड़ने का समय की गढ़ना के लिए भी नहीं होता है और सब्सक्राइब किसी भी उत्पादक कारी को अलग करने और इससाथ करने के लिए यहीं वरक कल्यमेंट को तोड़ा जाता है और की किसी भी काम कोस की आलमेंट में तोड़ा जाता है चलिए अब आगे बढ़ते हैं कुश्शन कोषे संट तरब प्रकार नहीं है तो वर्क अलिमेंट का प्रकार नहीं है इसके देखो रिपीट आप सब्सक्राइब का प्रकार नहीं होता है अब बढ़ते हैं अगले कोशन की तरफ बारे नामर कोशन का कह रहाएं यह देखिए कि लिखित में से किस स्थिति में समय के अध्यन को आवशकता है ऐसी कौन सिस्थिति है जिसमें समय के अध्यन की आवशकता होती है तो समय के अध्यन की आवशकता होती है देखिए उत्पाद की बढ़ती अस्विकृति यह गलत है इसमें समय के अध्यन की आवशकता नहीं है ठेक सभी आई सारी देखिए थोड़ा सा कनफूजन हो गया था इस इसमें क्या बोला है इस्थिती पूछ राता था थोड़ा सक्वज वो सकता है सभासकता है समय की अध्यन क्या आσकता है यह पूछ रहा है तो ऐसी कौन से इस्थिती है न नहीं क्यों नहीं हो रहा है कि मेरा किस समَّय का धन स्विक्रit diville के लिए मानक समह खुजने के लिए यानि किसी भी काम को अच्छे से करने के लिए कि उसके एक डेंडर होती है किसीज़ को एक कशा कंशिए सकता है कि तो है कम से कम तो उसके लिए भी समय के देखने सकता है तो जो तुम्हारा ऑप्षन इसका बनेगा कि समय की अध्धन क्या सकता होती है वो क्या है सब्सक्राइब निकालना है किसी भी परफार्वेंस का क्या कर रहा है तो कितना जाल बैतर किया उसकी एक रिटिंग होती है को सिकोंते हैं यानि मंक गल साथ हमेसी हमेशा तेगहाँsın कर दिडिन साथ है तो आड किना कर दीति हैं , एक भी उसका फर्फार्मा Might निकालने का फार्मूला ज долाता है वह हमेसर याद रखिए के देखिए कि अब जर्ली पर्फार्मंस और एक इसको बताता है कि इसके लेग पीज जोड़ते हैं परफार्मेंस रेटिंग निकालने के लिए तुम्हारा देखो परफार्मेंस रेटिंग अगर निकालना है तो इसका जो एंसर होगा वह क्या होगा कि आप ज़र्व कि परफार्मेंस और यार लिखा नहीं रहा थो सही से आप डायर्ट बास समझेगा हम जो बोलना है उसी जो खुम सॉट करने थोड़ा बताएंगे ठीक अब देखिए परफर्मेंस एंटिक निकान ले का जो फार्फॉला होता है वो होता है अब्जर्ब अब्जर्ब परफार्मेंस ठीक अब्जर्ब परफार्मेंस बाई नॉर्मल परफार्मेंस नॉर्मल परफार्मेंस ठीक इंटू हंड्रेट यह होता है फार्मूला किसका परफार्मेंस रेटिंग निकान ले का परफार्मेंस निकान ले का क्या फार्मूला होता है अब्जर्व पर्फार्मेंस अपान नॉर्मल पर्फार्मेंस इंटू 100 यह तुम्हारा होता है आपको इसी भी पर फार्फार्मेंस रेटिंग को प्राप्द करने का तो चलिए अब तो उसका एंसर दिखते हैं क्या होगा तो यह question थापका तो performance rating निकालने का जो वना है वो क्या थापका बताया हूँ observe performance by normal performance into 100 यानि कि option A सही है option A सही हो जाएगा ठीक अब अगला question की तरह बढ़ते हैं अगला question क्या कर रहा है अगला question बोला हूँ 60-80 rating पैमाने के लिए rating पैमाने के लिए कुसल कारे करता द्वारा अधिक गती आत्ममिस्वास पूरी चंता से की गई गती विधी के लिए कौन सी rating आवंटित कियाती है यानि किसी भी 60-80 rating पैमाने के लिए अगर 60-80 rating पैमाने के लिए ये कुशल कारेकरता द्वारा किसी स्किल्ड रखर द्वारह अधिक घति आत्मी विश्वास पूरी चंटा चेय गई गतविधी कंसी रेटिंग क्या तो इसके लिए कितनी रेटिंग दी स्क्राइब के लिए सवर्धिया आप सण सीच हो जाएगा अब बढ़ते हैं अगले कोशन की तरफ अगला कोशन क्या बोला है फॉर देखे अगला कॉशन बाफ फॉर वान था सश्व से 133 देज केल ऊपर क्या बोला था साट से असी रेटिंग इस्केल का साट से असी की बात कि जाए तो यहां पर देङको बुला सो से 133 फोर हेंड कि रेटिंग इस्केल विच रेटिंग को न करने के लिए क्या रेंटिंग दी जाती सब्सेक्तों किया लाट किया ओर किकी जिसीञर कीडिक लाइंव कोई काम ना करने यह जीरो अब बढ़ते हैं अगले कोशन की तरफ कि अगला कोशन क्या बोला है पचहत्तर से सो रिटिंग पैमाने के लिए फिर आ गया पचहत्ता से सो रिटिंग के लिए बहुत धीमी गती से बिना रूची के और सोते समय के लिए अच्छी रूची के लिए अब क्या कोशन आपके आया कि सकतर से शो स्केल पैमाने के लिए बहुत धीमे गति से बिना रूची और सोते समय की गई विना रूची के गई है और सोते समय की गई गई के लिए कौन से रेटिंग वंटि führt की जाती है तो वो हमेजoin की जाती है कितने की वह त्वा आज Timothyники numa कितनी一下 सब्सक्राइबimes1 निखाले का र Hence the JENुख की समय निकालने है उख है सबसे बेसिक टाइम निकालने कeह भॉमला क्या होता देखो तो बेशिक टाइम निकालने जो फार्मुला जो होगा वह हो जाय ≦ बेशिक टाम निकालते का से है वह देखो यह पर फार्मन्स के लिए तो पर फार्म एंटिक निकाले थे हो बचान बैशिक टाम के लिए समारो बनता है लेन्टा है अब जर्व टाइम अब टाम time into observe time into rating of worker into standard rating कि थोड़ा सा गलती हुआ है देखिए एक चीज फिर से कि सब कुछ सही था इंटू नहीं होगा हम पर पताते हैं क्या है इसका जो एंसर होगा और बेसिक टाइम बेसिक टाइम निकालने के लिए फार्मुला जो बनता है वो बनता है कि अब जर्ब टाइम अब्जर्व टाइम अब्जर्व टाइम यहां पर मल्टिप्लाई लगाओ और ब्रेकेट में रेटिंग आफ़ वर्कर रेटिंग आफ़ वर्कर डिवाइड़ बाई स्टेंडर टाइम स्टेंडर टाइम तो क्या बना इस हिसाब से इस में और सिंग Farm कौना CRY होगा देखो हुआ स्टेंडर टाइम ऑप्जरव टाइम इन्टू रेटिंग अफ रेटिंग अफ़ प्लैस्टेंड़ टाइम ठीक तो option C सही हो जाएगा basic time के लिए अब पढ़ते हैं अगले question की तरफ कि अब आजाओ तुम कोई भी काम करते हो तो उसमें कुछ छूट दिये जाते हैं हमें इसा देखो Medical branch में छूट दी जाती है कोई भी चीज बना जाता वसकी छूट दी जाती है की उतबना दित्तक को हम अपको किया सकता है लेकिल उस से काम चीतिक ने कर सकते हैं उसी कोई तरफ का सकते हैं रिलेक्सेशन उसी को रिलेक्सेशन बोलते हैं छूट को Гर्णब 7 या माइनस होता है तो आपको वो आपका बोल्ट ले लिया जागा चाहिए तो उसी सबसे यहां भी इंडेस्ट्रियल इंजिनिरिंग में भी क्या होते हैं तुम्हारा एक छूट दिये जाते हैं क्या चीड़ा है वो देखें क्वेश्चन जो बोला वो बोला छूट बता क्या है अलाउलंश किया है रिलेक्सेशन एंट बता क्या होता है चू तो परला फाहर्व यह स्क्रिन चूटा करने धाव स्रमीकों को निर्दिष्ट कारे करने के दूपर प्रहोस उभरने का उसर प्रदान करने के लिए फिजिकल उपर उसको उभरने के लिए ऊसर प्रदान करने का एक समय, कारेकर्टानाइँ जरूरता होते हैं समय जरू घ venture कंके लिए उनको कुछ जरूरत होती है उसको प्रदाना किया समय चूट भत्ता से सकते हैं टाइम देना चूट बता से मतलब है टाइम देना काम करेंगे उनको कुछ चूट दिया जाएगा कुछ काम अपने थोड़ा रिलक्स हो जाते हैं तो उसी हिसाब से यहां पर क्या आपसंदिया जा रहा है तो पहला जो आपसंदिय लिखा गया हूँ है स्रमी को को निर्दिष्ट कार यह करने कि कारने कारने ठकान करेंừ कि ठकान चौ चौथा शूट वब्ध最ahaha टो चूट फ़ट्बता कि लिए ले जञे ता है वह को स्रमी को निर्दिष्ट कारेंकि करने के बहुत बहुतिक प्रफाव से उबरने का एक उसार प्रता कियाता है ठीक जो भी उनके बहुतिक प्रफाव हैं उससे उबरने का एक और सब्सक्राइब सही हो जाएगा चलिए अब बढ़ते हैं अगले कुस्टन की तरफ अब पाले उपर गम्हेता का बात खेंगे अब क्या है कौन से रिले सेक्शन का बात की जाएगी इस सर्दिनस और है पर्सनल एप परसेनल लीड्री जर्योश का रिलेक원이 दाखाना और साथ में कारिकरताओं के उसकी कर्मियों की जरुतों के लिए प्रदान किया गया समय कारिकरताओं को उसकी कर्मियों के जरुतों के लिए प्रदान किया गया समय ठीक कि और सन भी सही होगा कि अब बढले को संब कि तरफ अंदर को स्ठेस क्या बोला है वो देखिये अगर लाकुशन जो बलना है जबना का वाट को एच फिक थाकान बद्ता थाकान बदता देखें क्या थाकान बदता जो हुमारा होता है भू क्या है थकां बता क्या है रिजो के सारी करता होते हैं कि काम करने के कारण तो निर्देश्ट कारे करने के कारण होने वाली थक जाते हैं तो सारे और मानसिक रूप से उबर जाए उसके लिए थकान को बहता जिसे और काम कर सके यानिकि ऑप्षन भी सही होगा ठीक अब बढ़ते हैं अगले कुशन की तरफ प्रक्रिया बत्ता क्या है प्रोसेज अलाउनेंस तो प्रोसेज अलाउनेंस क्या होता है तुम्हारा तो प्रक्रिया बत्ता क्या होता हो देखो प्रक्रिया बत्ता होता है तुम्हारा प्रक्रिया बत्ता हमेशा कई कंडिशन द ता दिया रहता है यांगी अप्सटन डी साई होगा सट डाउन प्रक्राइबता के लिए तुम्हारा अगले कुछह सब्सक्राइब गजा प्रक्राइबता होता अब बढते है अगला वर्क कंटेंट वर्क कंटेंट का सलम्हक्राब और क्रक्राब होताया तो तो हमारा होता है कि आपके सामने दे다음 कि मिएए अगर आपको यहांा तर बताएं नहीं चम्य में अन्यक्तिन का मुण येहने उसामगलि का संब्सक्राइं का और की को पलाός कapolis कर सकते हैं की के वर्क सी और कन्टेंट को क्या होगा तो वर्कшт评 चया वता है जो वह न कि दिख टायप कि दिख 1900 प्लस रिलेक्सेशन है सेवेशिक टायप ज Christians रिलेक्सेशन प्लस कुंग की इंसीडेंटन इनाउंस इनसीडेंटल यानि कि आकास्मेश क्वाथ इंसीडेंटल सब्सक्राइब मत यानि की तुम्हारा Option B सच होगा Option B , boardulasth Greg basic टाइम की फर्मुर्णा क्या होता है तुम्हारा Jesus तो बेसिक टाइम की फर्मूटा होता है Mental वन कंट्राsystem प्लाइब बी फार्मुटा बेसिक टाइम towercheck for the system Это प्लाइब निकालने का जो यानि कि छूट भत्ता और बेसिक टाइम के तीनों का एड जो हता है वो उसी को बोलते हैं वर कंटेंट ठीक यह फार्मूला से आप पर डिफिनिशन विता सकते हैं कि डिफिनिशन क्या बाद सकता है वह कारी समगरी के अगर डिफिनिशन पूछा जाए तो बेसिक टाइम और रिलक्सेशन और इंग्सिडेंटल यानि कि तीनों के योग के बराबर तुम्हारा वर कंटेंट होता है तो इसी के साथ कह करते हैं कि आज का जो है यह तुम्हारा लेक्चर इहीं पर समाब्त किया जा रहा है तो आज कि आपकी जो लेक्चर थी वह एक बार फिर से आपको सीरीज दिया गया 20 22 कोशन का था आज तो आपको यह लेक्चर कैसा लगा इसके बारे में आपक्मेंट बॉक्स में अच्छा कमेंट कर के बताए जिससे थी लेक्चर में कितने अधिक तक और भी सुधार किये बाने जेशी से पाय।